Hello my YouTube family, welcome back to my channel. I hope आप बहुत अच्छे होंगे। शुभ दीपावली। सो, आज जो ये वीडियो में आप लुक देख रहे हो तो यस यही लुक मैं आपको क्रिएट करके दिखाने वाली हूँ। I am so excited, let's get started. और सबसे पहला जो स्टेप है वो हम करेंगे फेस पे मिस्ट। मिस्ट से क्या होता है, हमारी जो स्किन है वो हाइड्रेट रहती है और बहुत ग्लोई सा टोन देती है हमारे स्किन को। इसके बाद सेकंड स्टेप जो करूँगी मॉइस्चराइज़र, और वो है सेटाफिल का मॉइस्चराइज़र। और ये मॉइस्चराइज़र मेरा मोस्ट मोस्ट फेवरेट है, पर्सनली फेवरेट है और क्लाइंट पे भी मैं यही यूज़ करती हूँ। और जैसे कि मेरी स्किन जो है वो कॉम्बिनेशन है तो मैं बहुत लेस क्वांटिटी में यूज़ कर रही हूँ। अगर आपने मेरा स्किन टाइप का वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज़ जाके देखिए, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। और जब भी आप मॉइस्चराइज़र अप्लाई करें तो अपने फेस पे सर्कुलेशन मोशन में ही अप्लाई करें। इससे क्या होता है, सारे जो फेस के एरियाज़ में पूरा मॉइस्चराइज़र लग जाता है और स्किन बहुत अच्छी लगती है। यहाँ पे मैं बोल रही हूँ वेट करें ऑब्जर्व करने के लिए। थोड़ा सा मेरी नौटंकी चल रही थी, उसे आप इग्नोर कीजिए। और अब नेक्स्ट जो स्टेप है वो है हमारा प्राइमर। <laughs> प्राइमर यूज़ करेंगे। मैं रिकॉर्ड का प्राइमर यूज़ कर रही हूँ, आपके पास जो भी अवेलेबल है वो प्राइमर यूज़ करें। और रिकॉर्ड का जो प्राइमर है वो बहुत अच्छा है, स्किन को पूरा ब्लर कर देता है। और मैंने जैसे कि कहा था मेरी स्किन कॉम्बिनेशन है तो मैं जहाँ जहाँ मुझे स्वेट होता है मैं वहीं अपना प्राइमर यूज़ कर रही हूँ और बाकी में मैं वाटर बेस्ड प्राइमर यूज़ करूँगी। और प्राइमर भी आपको पूरे फेस पे सर्कुलेशन मोशन में ही अप्लाई करना है, अच्छे से अप्लाई करना है, क्योंकि ये जो होती है ना ये फेस पे कोटिंग होती है ताकि आपका जो स्किन पे वो हार्म ना हो, आपको वेट करना है। तो देखिए स्किन कितना ग्लो कर रहा है। और इसके बाद अब मैं करूँगी अपने फेस पे कलर करेक्टर का काम, क्योंकि मेरे इतने डार्क स्पॉट्स नहीं है फेस पे, मेरे को सिर्फ आईज़ के नीचे डार्क सर्कल्स है और थोड़े से मंकी माउथ पे डार्कनेस है, बाकी मेरे फेस पे कहीं पे भी डार्कनेस नहीं है। तो मैं जहाँ जहाँ नीडेड है मैं वहीं पे कलर करेक्टर यूज़ करती हूँ। आप भी जहाँ जहाँ आपको नीडेड है वहीं पे कलर करेक्टर यूज़ करें, ऐसा नहीं कि पूरे फेस पे कलर करेक्टर यूज़ करें, बिल्कुल नहीं। ऐसा करने से आपका जो मेकअप है वो डल हो जाएगा। सो जहाँ जहाँ आपको डार्क स्पॉट्स है वहीं आप कलर करेक्टर यूज़ करें। और एक और बात, जब भी आप कलर करेक्टर लगाते हो तो उसको पूरा ब्लेंड ना करें, क्योंकि कलर करेक्टर हम क्यों करते हैं, हमारी जो डार्कनेस है उसे हाइड करने के लिए करते हो। अगर आप पूरा ही ब्लेंड करोगे और उसके बाद आप बोलोगे कि मेकअप करने के बाद मेकअप ग्रे पड़ जाता है, तो इसका ये रीज़न है मेकअप ग्रे पड़ने का।
जब भी आप कलर करेक्टर यूज़ करते हो, जहाँ जहाँ आपको डार्क स्पॉट्स है, वहीं पे कलर करेक्टर यूज़ करो। और ब्लेंड करते टाइम आप जो स्किन पे ना पूरा ब्लेंड मत करो, उसको स्किन पे रहने दो। क्योंकि क्या होता है, जब हम कलर करेक्टर यूज़ करते हैं, उसका जो सेकंड स्टेप है, हम कंसीलर यूज़ करते हैं, थोड़ा सा फेयर टोन का कंसीलर यूज़ करते हैं, हमारे टोन से थोड़ा सा मैच करता हुआ हम यूज़ करते हैं, उसके बाद हम फाउंडेशन यूज़ करते हो। अब कोई कोई क्या गलती कर देता है कि कलर करेक्टर यूज़ करने के बाद सीधा फाउंडेशन यूज़ कर सकता है, कर लेता है। उसके बाद क्या होता है कि जो मेकअप जो है वो थोड़ी देर के बाद ग्रे पड़ना स्टार्ट होता है। तो ये स्टेप ऐसे बिल्कुल ना करें, हमेशा कलर करेक्टर यूज़ करने के बाद एक लाइट शेड का कंसीलर यूज़ करें, आपके जो टोन से मैच करता हो वैसा कंसीलर ज़रूर यूज़ करें, ताकि इससे क्या होगा, आपका जो मेकअप का जो बेस है वो फ्लॉलेस होगा। अब मैं यूज़ कर रही हूँ कंसीलर, जैसे कि मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप कहा था, बिल्कुल वैसे ही मैं कंसीलर यूज़ कर रही हूँ, मेरे टोन से थोड़ा सा थोड़ा सा लाइट। जहाँ जहाँ मैंने कलर करेक्टर यूज़ किया था गाइस, मैं वही वहीं पे लगा रही हूँ। आप चाहे तो पूरे फेस पे भी लगा सकते हो, बट मुझे वहीं पे लगाना है जैसे मैंने अभी करेक्टर ही लगाया। आप भी ऐसे ही करें, स्टेप्स को फॉलो करेंगे तो बिल्कुल आपको भी फ्लॉलेस मेकअप बेस मिलेगा। और अगर आपका बेस अच्छा है तो गाइस मेकअप भी बहुत अच्छा होगा, पर अगर आपका बेस ही अच्छा नहीं है, केक ही बेस है, फट रहा है मेकअप, सो आप क्या बोलते हो कि प्रोडक्ट की गलती है, प्रोडक्ट की गलती नहीं है, टेक्निक आपको आनी चाहिए, मेकअप आपका बहुत अच्छा होगा। सो आप टेक्निक का थोड़ा ध्यान रखें। और उसके बाद मैं पूरे कंसीलर को ब्लेंड कर रही हूँ अच्छे से, जहाँ जहाँ मैंने कंसीलर अप्लाई किया था उसी कंसीलर को मैं पूरे फेस पे फैला रही हूँ, ना कि मैं एक्स्ट्रा कंसीलर लेके लगा रही हूँ। मैं वो जहाँ जहाँ अप्लाई किया था उसी को मैं पूरे फेस पे ब्लेंड कर रही हूँ। जैसे कि मैंने कहा था आपको फाउंडेशन, कंसीलर या करेक्टर पूरा आपको ब्लेंड नहीं करना है, स्किन पे थोड़ा सा रहने देना है। ब्लेंड इसलिए करना होता है क्योंकि आपका जो मेकअप है वो शाइनी दिखे, ना कि लाइक ना कि केकी हो, फटने जैसे चांसेस बिल्कुल नहीं होने चाहिए। इसलिए जो स्टेप्स मैं आपको बता रही हूँ वो स्टेप्स आप करें, स्किन पे अच्छे से ऑब्जर्व होना चाहिए स्टेप्स। आप देख सकते हो दोनों साइड पे चेंजेस दिख रहे हैं। और अब मैं कर रही हूँ कॉन्टोर, क्रीम कॉन्टोर कर रही हूँ, क्योंकि मेरा फेस जो है थोड़ा सा राउंड एंड चबी है, तो जहाँ पे मेरे को लग रहा है कॉन्टोर यूज़ करने की ज़रूरत है मैं वहीं पे कॉन्टोर कर रही हूँ। मैं चीक्स को थोड़ा कट कर रही हूँ क्योंकि मेरा फेस राउंड है तो मुझे राउंड फेस पसंद नहीं आता है while I am doing makeup, तो इसलिए मैं अपने जो शार्प कॉर्नर्स होते हैं उसे कट ज़रूर करती हूँ। फेस के जो कॉर्नर्स होते हैं उसको कट ज़रूर करती हूँ, जैसे कि चिन एरिया हो गया, चीक बोन्स हो गए, नोज़ हो गया, फोरहेड हो गया, अच्छे से कॉन्टोर करती हूँ ताकि जो फेस है लिफ्टेड आता है, लिफ्टेड लुक दिखता है कॉन्टोर, क्रीम कॉन्टोर यूज़ करने का। और इसका तरीका भी आप देखो मैं कैसे यूज़ करूँ। अगर मेरा अगर आपका चबी फेस है तो आपका फोरहेड बड़ा है तो आपको फोरहेड पे भी लगाना है, थ्री का मार्क बनाना है। अगर आप को कॉन्टोर कैसे करना है, कैसे नहीं, आपको वीडियो चाहिए तो मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको ज़रूर बताऊँगी कि कॉन्टोर कैसे फेस पे कैसे करना चाहिए, राउंड फेस पे कैसे चाहिए, लिफ्ट फेस पे कैसे चाहिए, वो ज़रूर बताऊँगी। और मैं थोड़ा सा चिन को शार्पनेस देना चाहती हूँ, इसलिए चिन पे भी अच्छे से लगा रही हूँ कॉन्टोर। भर भर के कॉन्टोर लगाइएगा, कॉन्टोर करने में कंजूसी ना कीजिएगा। अब मैं अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ, जहाँ जहाँ मैंने कॉन्टोर किया है वहाँ वहाँ मैं अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ फेस पे, क्योंकि ब्लेंडिंग मोस्ट इंपॉर्टेंट है। मेकअप अगर आप करता हो तो आपको ब्लेंडिंग करना आना चाहिए। मेन सबसे जो स्टेप है ना मेकअप में वो ब्लेंडिंग है। अगर आपकी ब्लेंडिंग सुपर्ब है तो आपका मेकअप फ्लॉलेस होगा। अगर आपकी ब्लेंडिंग ही ठीक से नहीं है तो आपका मेकअप फटने के चांसेस होते हैं। तो यहाँ मैं थोड़ा सा फुटेज लेते हुए इग्नोर कीजिए। और स्किन बहुत अच्छी लग रही थी, मुझे बहुत अच्छी लगती है। अब मैं लगा रही हूँ लिप एंड चिक टिंट। अगर आप ये पार्ट स्किप करके पाउडर से पैक करना चाहो तो कर सकते हो। अगर आपको डोई ग्लोई सा लुक चाहिए तो आप बिल्कुल क्रीम ब्लश यूज़ करें। इससे क्या होता है, आपका जो मेकअप है ना वो बहुत ज़्यादा डूई लुक देता है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट एंड क्यूट, ऐसे नहीं कहा क्यूट नेचुरल लुक देता है आपको। सो आप ये स्टेप स्किप ना करें। अगर आप चाहे तो स्किप कर सकते हो, बट मेरा जो मानना है आप स्किप ना करें। अगर आप लिप एंड चिक टिंट लगाओगे तो आपकी जो स्किन है वो बहुत खुद से ही बहुत अच्छे से निखार देगी और नेचुरल फिनिशिंग देगी आपके मेकअप पे। और उसके बाद मैं कर रही हूँ पाउडर से पैक। और अब यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट, जब भी आप पाउडर लगाओ तो सीधा पाउडर, लूज़ पाउडर लेके आप डायरेक्टली अपने फेस पे मत लगाइए, क्योंकि क्रीज पड़ने के चांसेस होते हैं। क्या करें, मैंने जैसे किया है, पाउडर लिया है और हाथ पे थोड़ा सा रब किया है, एक्सेस पाउडर जो है वो हैंड पे लग जाएगा और फिर जो बच का बचेगा पफ पे वो आप यूज़ कर सकते हो। इससे क्या होगा, आपको क्रीज पड़ने के चांसेस नहीं है और मेकअप केकी भी नहीं लगेगा, एकदम सॉफ्ट बेस होगा आपका। अच्छे से लगा। फिर से मैंने वही किया है, हाथ पे रब किया और जो बाकी का तो बचा था वो मैंने लगाया है फेस पे। जैसे जैसे मैंने स्टेप्स बताए हैं बिल्कुल वैसे वैसे आपने फॉलो करने हैं स्टेप्स। इससे क्या होगा, आपका जो मेकअप है वो बहुत अच्छा और डूई सा लुक देगा। और अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और इसके बाद मैं कर रही हूँ पाउडर ब्रॉन्ज़र। ये कॉन्टोर नहीं है, ये पाउडर ब्रॉन्ज़र है। कॉन्टोर और ब्रॉन्ज़र बहुत अलग अलग चीज़ें होती है, ये आप समझ लीजिए। अगर नहीं समझे तो मुझे कमेंट में बताइए, मैं आपको हर एक चीज़ का वीडियो में उल्लेख ज़रूर करूँगी। अब मैं कर रही हूँ यहाँ पे पाउडर ब्रॉन्ज़र। जहाँ जहाँ मैंने कॉन्टोर यूज़ किया था, क्रीम कॉन्टोर, वही वहीं पे मैं ब्रॉन्ज़र यूज़ कर रही हूँ, ना कि पूरे फेस पे, क्योंकि ब्रॉन्ज़र और कॉन्टोर काम एक ही करते हैं, बट इसके यूजेस अलग अलग है गाइस। अगर आप कई बार फेस पे ब्लश लगाना नहीं चाहते हो तो आप ब्रॉन्ज़र ब्रॉन्जी लुक भी दे सकते हो ब्रॉन्ज़र से। इसे ब्राउनिश ब्राउनिश लुक भी दे सकते हो अगर आप चाहो तो। बट मैं ब्रॉन्ज़र इसलिए लगाती हूँ क्योंकि मेरा फेस और शार्प और लिफ्टेड दिखे और अच्छा दिखे, इसलिए मैं हमेशा ब्रॉन्ज़र यूज़ करती हूँ। पाउडर के बाद आप पाउडर ब्रॉन्ज़र यूज़ कर सकते हो पैक करने के। इसके बाद मैं लगा रही हूँ ब्लश, वो मैं कैसे भूल सकती हूँ गाइस, वो तो इस मेकअप की पूरी खासियत है ब्लश। और ब्लश आपको भर भर के लगाना है इस लुक में, क्योंकि ब्लश ही पूरे लुक को कंप्लीट करेगा। ये वाले, ये लुक ही मैंने इतना स्टनिंग किया था। एंड पर्सनली बोलूँ तो मुझे ये लुक बहुत पसंद आया था। एंड आप भी अगर आपके ऊपर ट्राई करोगे जैसे मैंने बताया है, आपको भी ये लुक बहुत पसंद आएगा पर्सनली। सो यहाँ मैं थोड़ा सा स्टाइल मारते हुए, और मुझे बहुत पसंद आया था, तो मैं यहाँ पे कुछ गाना गुनगुना रही थी जो कि मुझे बहुत पसंद है, तो इसलिए मैं थोड़ा सा नाच रही थी, इंजॉय कर रही थी। क्योंकि क्या होता है ना, मेकअप करते वक्त हमें इंजॉय करना भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है, खुश रहना ज़रूरी है ज़िंदगी में। इसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ हाइलाइटर, और हाइलाइटर के बाद नोज़ पे हाइलाइटर कर रही हूँ ताकि जो हमारे पॉइंट्स हैं वो बहुत अच्छे से दिख के आए। और लिप्स के ऊपर, चिन पे, और हाइलाइटर भी आपको भर भर के लगाना है गाइस। और चीक बोन्स पे लगा रही हूँ। जहाँ जहाँ मैंने आपको हाइलाइटर के पॉइंट्स बताए हैं आपको वहीं पे बिल्कुल हाइलाइटर लगाना है और हाइलाइटर भर भर के लगाइए। अगर आप डे पार्टी में जा रहे हो तो आप हाइलाइटर थोड़ा सा कम कर सकते हो, बट अगर आप नाइट पार्टी में जा रहे हो तो आपको भर भर के हाइलाइटर लगाना बहुत ज़रूरी है ताकि आपका जो फेस है वो बहुत ज़्यादा शाइनी लुक दे और बहुत ज़्यादा क्यूट वाइब दे आपको। मैंने आईब्रो पर भी लगाया है थोड़ा सा हाइलाइटर, और मैं फिर से जहाँ जहाँ मुझे लग रहा है कम हाइलाइटर मैं वहाँ पर फिर से लगा रही हूँ हाइलाइटर। और इसके बाद हमारी बारी आती है आइज़ की, तो मैं आइज़ पे लगा रही हूँ कंसीलर। आइज़ पे आप चाहे तो सीधा आई शेडो लगा सकते हो, बट मुझे आई शेडो जो है वो पॉप करके आनी चाहिए, मतलब दिख के आनी चाहिए, इसलिए मैं हमेशा कंसीलर लगाती हूँ। और इसके बाद मैं ब्लेंड कर रही हूँ कंसीलर को। अच्छे से ब्लेंड करना ज़रूरी है, नहीं तो क्रीज पड़ने के चांसेस होते हैं और आई शेडो जो है वहाँ पे क्रीज पे हो जाएंगे, बैठ जाएंगे, लाइक सेटल हो जाते हैं। उसके बाद हमें निकालना बहुत मुश्किल होता है। इसके बाद मैं कर रही हूँ उसे पाउडर से पैक। और अब मैं यूज़ कर रही हूँ लाइट ग्रीन कलर, सबसे ज़्यादा लाइट ग्रीन कलर। यहाँ पे मैंने कलर व्हील का यूज़ किया है गाइस। अगर आपको कलर व्हील नहीं पता है तो मुझे बताइएगा, मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर बताऊंगी कि कलर व्हील क्या होता है।
मेकअप में कलर व्हील बहुत इंपॉर्टेंट होता है, कलर व्हील थ्योरी बहुत इंपॉर्टेंट होती है। इसके हिसाब से आप मेकअप कौन से ड्रेपरी पे कौन सा मेकअप लुक जाएगा, आई मेकअप कौन सा जाएगा, इस पता चलता है हमें। तो मैंने सबसे पहले लिया है लाइट ग्रीन कलर, अच्छे से अपने आई लिड पे लगा रही हूँ और ये मैं पूरे आईज़ पे स्प्रेड कर रही हूँ लाइट कलर। और इसके बाद मैंने लिया था थोड़ा सा थोड़ा सा डार्क ग्रीन, उसे मैं सी सेक्शन में लगा रही हूँ। और जिस टेक्निक से मैं लगा रही हूँ बिल्कुल उसी टेक्निक से आपने लगाना है, हल्के हाथों से, बिल्कुल उसको सॉफ्ट हाथों से आपको स्प्रेड करना है, अच्छे से उसको मर्ज करना है। सी सेक्शन से मैं लगा रही हूँ और लाइट ग्रीन कलर मैंने लिया था। सबसे पहले मैंने लाइट ग्रीन कलर लिया था, उसके बाद मैंने थोड़ा सा डार्क ग्रीन लिया था। अच्छे से ब्लेंड करना ज़रूरी है, वरना इसमें भी क्रीजेस पड़ने के चांसेस है गाइस। ब्लेंडिंग मस्ट इंपॉर्टेंट, मैंने आपको पहले ही बताया कि ब्लेंडिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसके बाद मैंने थोड़ा सा और एक ग्रीन शेड लिया, उससे भी ज़्यादा ग्रीन, थर्ड शेड जो है वो उससे भी ज़्यादा ग्रीन लिया मैंने, और वो फिर से सी सेक्शन में लगा रही हूँ। और इस बार मैं स्लैंटिंग में लगा रही हूँ, सी सेक्शन में लगा रही हूँ पर स्लैंटिंग में लगा रही हूँ। और इसको मैं फिर से ब्लेंड कर रही हूँ अच्छे से। कलर पॉप होके दिखने चाहिए, इसलिए मैं अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ। और ब्लेंडिंग इंपॉर्टेंट है गाइस, आईज मेकअप में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो रोल है वो ब्लेंडिंग है, और पूरे मेकअप में ही ब्लेंड इज़ मोस्ट इंपॉर्टेंट. आप जितना ज़्यादा ब्लेंड अच्छे से करोगे उतना ज़्यादा आपको लुक का रिजल्ट जो है वो बहुत अच्छा निकल के आएगा। एंड इसके बाद मैं डार्क ग्रीन यूज़ कर रही हूँ, सबसे डार्क ग्रीन जो लास्ट होता है, सबसे डार्क ग्रीन वो यूज़ कर रही हूँ। कलर थ्योरी अगर आप एक बार जान लोगे ना गाइस, तो आप कोई भी आई मेकअप, कोई सा भी आई मेकअप आप बहुत ईजीली कर सकते हो गाइस। तो ये देखिए मेरी आईज़ अभी से ही कितनी सुपर्ब दिख रही है। सो ये मैं अच्छे से स्प्रेड कर रही हूँ ताकि सारे जो कलर है वो एक साथ अच्छे से मर्ज हो जाए। अच्छे से ब्लेंड करना है ताकि कोई भी कोई भी हार्श लाइन ना हो, अच्छे अच्छे से ब्लेंड करना। और उसके बाद मैं अपने हाथों के फिंगर से ही शिमर लगा रही हूँ, क्योंकि इससे क्या होता है जैसे शिमर जो है वो लग जाता है। आप चाहे तो ब्रश से भी कर सकते हो, बट मुझे ज़्यादा कंफर्टेबल अपने फिंगर से लगता है तो मैं फिंगर से लगाती हूँ। उसके बाद मैंने फॉल्सीज लगाए हैं और ये जो ग्लू है ना गाइस यूरोप गर्ल का, ये बहुत अच्छा है, मुझे बहुत पसंद है और मैं क्लाइंट पे भी यही यूज़ करती हूँ गाइस, सब ज़रूर ट्राई करना। और उसके बाद मैं लाइनर लगा रही हूँ और लाइनर मुझे बहुत पसंद है लगाना। लिक्विड लाइनर हमेशा यूज़ करती हूँ मैं। आप अगर कॉन्फिडेंट नहीं हो तो आप जेल लाइनर भी यूज़ कर सकते हो। मुझे लिक्विड लाइनर बहुत पसंद है। अब मैं लगा रही हूँ मस्कारा आई मैजिक का। इसका जो एक स्ट्रोक है वो ही बहुत ज़्यादा अच्छा सा वॉल्यूम देता है। और मैं फॉल्सीज यूज़ करने के बाद हमेशा मस्कारा अप्लाई करती हूँ, क्योंकि जो कि हमारे जो रियल लैशेज़ होते हैं वो फॉल्सीज के साथ मिक्सअप हो जाए, मर्ज हो जाए, ताकि वो फॉल्सी ये ना लगे। उसके बाद मैं मेकअप फिक्सर यूज़ कर रही हूँ गाइस मेकअप को फिक्स करने के बाद और इसके बाद मैं लोअर आई पे आई शेडो लगा रही हूँ और जब भी आप लोअर आई पे आई शेडो लगाए, इसके बाद ही आप काजल लगाए ताकि आपका जो काजल है वो स्प्रेड नहीं होगा, वो एक जगह से हिलेगा नहीं बिल्कुल भी। अच्छे से अप्लाई कर रही हूँ, मैं डार्क ब्राउन कलर का यूज़ कर रही हूँ। आप चाहे तो जो आपने आई पे मेकअप किया है वही आप यूज़ कर सकते हो। बट मुझे ये कलर बहुत अच्छा लगता है। सो tada here is whole look अगर आपको ये लुक पसंद आया हो तो मैं ऐसे लुक्स नेक्स्ट वीडियोस में लेके आऊँगी। उसके लिए आपको मेरे चैनल को करना पड़ेगा सब्सक्राइब और मेरे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। Thank you for watching.